Hello दोस्तों, कैसे हो आप? तो दोस्तों फिर आज रहे आपका जेके एक और न्यू वीडियो के साथ। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी दमदार होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज हमारे पास में एक स्टिक है। दोस्तों मुझे एक हमारे यूट्यूब फैमिली के सदस्य से उनका कमेंट आया था कि स्टिक पे किस तरीके से डिपेंड करा जाए, तो आज हम उसी का वीडियो लेके आए और अब आपको बता रहा हूँ दोस्तों, हम दोनों अटैक पे किस तरीके से डिफेंस करते हैं वो बताने वाला हूँ। पहला जो अटैक है दोस्तों, अक्सर जो होता है वो इस तरीके से होता है कि बिल्कुल बंदा इस तरीके से अटैक करता है। याद रखिए, स्टिक अगर छोटी है तो उसका जो अटैक है वो बंदा हमेशा आपके फेस पे करेगा या सर पे करेगा, क्योंकि दोस्तों नाजुक अंग हमारा फेस और हेड होता है, तो ये जो अटैक है वो उसी पे होता है। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो डिफेंस बिल्कुल हम फेस को करने वाले हैं, किस तरीके से करते हैं। तो आपका ज़्यादा समय नहीं ख़राब करता हूँ, आपको सीधा बताता हूँ, पकड़ो, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो बंदा है वो सामने खड़ा है और अटैक करने की कोशिश कर रहा है। तो याद रखिए, जब बंदे के बाद में स्टिक हो, आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है। आप स्टिक पकड़ो, कोई भी एक हाथ में पकड़ लो। देखिए, जब बंदे ने इस हाथ में अगर स्टिक पकड़ी है तो आपको याद रखना है कि आप भी थोड़ा सा एक्टिव ज़रूर रहिए। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए बंदे के इस हाथ में स्टिक है तो हम ये पैर आगे रखेंगे। उस समय पे पैर आपको हो सकता है कि याद ना रहे, लेकिन कोशिश करिए कि आपके पैर चले, क्योंकि आपके जितने पैर चलेंगे उतना हम बहुत अच्छा डिफेंस कर सकते हो। आपको बता रहा हूँ, देखिए आप अटैक करो तो ये याद रखिए दोस्तों, देखिए अटैक करने की कोशिश करो, ये थोड़ा सा धीरे धीरे हाथ लाओ, धीरे धीरे हाथ लाओ, ठीक है, रोको फेस पे, ठीक है। देखिए दोस्तों, हाँ यहाँ रोको। जब बंदे का हाथ हमारे पे अटैक आ रहा है फेस के ऊपर, तो आपको क्या करना है, इसको नहीं रोकना है। अगर आप इसको रोकते हो तो याद रखिए आपका जो हाथ है वो टूट जाएगा, क्रैक हो जाएगा। तो आपको लाओ, हाथ ऊपर लाओ, ठीक है, यहाँ रोको, इसको नहीं रोकना है। आपको क्या करना है दोस्तों, बंदे को इस जगह पे रोकना है, क्योंकि बंदे का हाथ का जो प्रेशर है वो इस जगह पे इतना हाई होता है कि अगर आप यहाँ रोकते हो तो आपका हाथ जो है वो क्रैक होगा। तो आपको यहाँ रोकना है। उसके बाद मैं आगे का बता दूँ आपको क्या करना है, ठीक है। अटैक करो, ये याद रखिए दोस्तों, हम जब रोक रहे हैं, डिफेंस कर रहे हैं, तो हमारा जो पिछला पैर है वो हम आगे लेके चले जा रहे हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, जब बंदा अटैक कर रहा है तो उसका जो फोर्स है वो इस जगह पे कम है, आगे उसका फोर्स ज़्यादा है लेकिन इस जगह पे कम है, तो हम कम जगह पे डिफेंस करेंगे, ठीक है। अटैक करो, ये याद रखिए हमने जब इस तरीके से रोका, अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो हाथ है हमारा, ये हाथ हम ले जाएंगे इस तरीके से नीचे से। याद रखिए ये जो हाथ और ये हाथ एक साथ हम इस तरीके से चलाएंगे। देखिए ये इस तरीके से आपको ये पकड़ना है, एक हाथ से हम नीचे से इस तरह को पकड़ेंगे, इसको इधर पकड़ेंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो हमारा पिछला पैर है ये हम इधर साइड में डालेंगे इस तरीके से। अब बंदे को हम बिल्कुल इस तरीके से ये खींच देंगे तो बंदा आ जाएगा नीचे, ठीक है, उड़ जाओ।
तो इस तरीके से आप कर सकते हो। आपको क्या करना है, आप अटैक करो। ये रोका दोस्तों, ये हमने एक साथ पकड़ा, ये पैर डाला इधर। अब आपको क्या करना है, पूरी ताकत लेके झटका मार देना है ये इस तरीके से, तो बंदा जो है वो नीचे आ जाएगा। और उसके बाद में चाहो आप तो बिल्कुल इस तरीके से ये लॉक कर सकते हो। देखिए इस तरीके से आप कर सकते हो, आप हाथ तोड़ सकते हो सामने वाले का, ठीक है, उठ जाओ। तो इस तरीके से जो दोस्तों जो है वो आप डिफेंस कर सकते हो। ये तो हुआ पहला तरीका, और मैं थोड़ा सा स्पीड बताता हूँ आपको किस तरीके से होगा, ठीक है, करो। ये इस तरीके से आप डिफेंस कर सकते हो। ये हो गया हमारा पहला तरीका। अब मैं सेकंड टेक्निक बताता हूँ आपको। सेकंड टेक्निक में हम क्या करेंगे दोस्तों, बंदे का जो हैंड है उसको हम जगह पे लॉक कर देंगे। तो आपको बताता हूँ किस तरीके से होगा। आप अटैक करो, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, अब ये क्या है, ये बंदे का जो हैंड है वो हमारे हाथ में लॉक हो चुका है। देखिए इस तरीके से ये लॉक है, अब बंदा कहीं नहीं जा सकता है। तो आपको बता रहा हूँ किस तरीके से लॉक होगा। आप धीरे से हाथ लाओ आगे, धीरे धीरे लाओ। ये हमने रोका दोस्तों, ये हमने हाथ ऊपर से डाला। याद रखिए यहाँ हमने अटैक किया इस तरीके से। देखिए यहाँ पे हमने अटैक किया है, इस तरीके से हमने अटैक किया। ये बंदे का हाथ यहाँ से बैंड हुआ, फिर हमने क्या करा, इसको यहीं मोड़ा और ये अटैक करके रोक लिया। अब ये जो हाथ है हमारा, हमने इस तरीके से दबा दिया ये, तो बंदे का जो हैंड है वो लॉक हो चुका है, बंदा हमारी पकड़ में आ चुका है। इस तरीके से आपको करना है। लेकिन दोस्तों आपको बता रहा हूँ, आप अटैक करो। ये हमने जब करा दोस्तों, तो इसमें आपको याद रखना है कि जो आपका डिफेंस है वो चंद सेकंडों के अंदर होना चाहिए। अगर आपका समय ज़्यादा लगता है तो 100% बंदा दोबारा अटैक करेगा, क्योंकि अगर आप पहली बार में मिस होते हो तो बंदे के हाथ में स्टिक है, बंदा छोड़ेगा नहीं, आपके ऊपर अटैक बिल्कुल 100% जो है वो करने वाला है। तो आपको याद रखना है, फर्स्ट एंड लास्ट होता है दोस्तों। तो फर्स्ट टाइम में है आपको डिफेंस करना है और बहुत अच्छे तरीके से करना है। तो अब आपको थोड़ा सा स्पीड बता दो किस तरीके से होगा। अटैक करो, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, बंदा कितनी देर में लॉक हुआ दोस्तों, चंद सेकंडों के अंदर दोस्तों जो है बंदा लॉक हो सकता है। आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना है, स्पीड जो है आपकी वो थोड़ी सी इंक्रीज़ करना है। अब आपको मैं तीसरा तरीका बताता हूँ। तीसरे तरीके में हम डिफेंस करेंगे, फेस पे अटैक करेंगे। आपको बताता हूँ किस तरीके से होगा, ठीक है। आप अटैक करो, ठीक है। ये हमने रोका दोस्तों, उसके बाद में हमने अटैक किया। आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ, अटैक करो ये। तो इस तरीके से दोस्तों हम जब रोकते हैं, ये खड़े खड़े आप नहीं रोक सकते। बंदे का प्रेशर इतना है कि अगर आप इस तरीके से रोकते हो तो रोकने के बाद भी ये जो लाठी है, स्टिक है बंदे के हाथ में, ये हमको इस तरीके से आके लगेगी, याद रखना। अगर आप अटैक करो, ठीक है, हाँ, इस तरीके से खड़े से रोकते हो तो हमने हाथ तो रोक लिया, लेकिन जो स्टिक है वो आके इस तरीके से यहाँ लगेगी। तो आपको क्या करना है, आपको बता रहा हूँ, ठीक है, अटैक करो। ये हमको दोस्तों घूमना भी है, क्योंकि हम इस तरीके से जब घूमेंगे तो जो लाठी है वो इस तरीके से साइड में आ जाएगी। हम लाठी और जो स्टिक बोलना चाहिए उससे हम दूर हो जाएंगे, तो उसके अटैक से हम दूर हो जाएंगे। फिर बता रहा हूँ आपको, ठीक है, करो। ये हमने करा। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो हमारा सेकेंड हाथ है उससे हम एल्बो अटैक करेंगे सामने वाले के फेस पे। इस तरीके से आपको अटैक करना है। तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, देखिए अटैक करो, ठीक है, ये हम रोके और ये हमने एल्बो अटैक किया। इस तरीके से हम अटैक कर सकते हो। तो अब आपको थोड़ा सा मैं स्पीड में बताता हूँ कि इससे किस तरीके से बच सकते हैं, ठीक है। अटैक करो ये। तो दोस्तों चंद सेकेंड में आप डिफेंस कर सकते हो, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस वाला काम नहीं है, कोई ज़्यादा हैवी काम नहीं है दोस्तों। मैटर करता है आपकी प्रैक्टिस। आपकी प्रैक्टिस जितनी अच्छी होंगी उतना आपका गेम है वो इम्प्रूव होते जाएगा। अब आपको बताता हूँ मैं, बता 2 मिनट, जब इस तरीके से कोई सर पर अटैक करता है तो उससे किस तरीके से डिफेंस करा जाए। दोस्तों इस तरीके से आड़ा जो डिफेंस होता है वो एक अलग होता है, लेकिन जब आपके सर के ऊपर सीधा अटैक होता है उसका डिफेंस अलग होता है। उसमें आपको मारने से पहले डिफेंस करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप लाठी को इस तरीके से ऊपर रोकने की कोशिश करोगे तो पॉसिबल नहीं होता है कि आप उसको रोक पाए, क्योंकि बंदे की पूरी प्रेशर आएगा, हाथ का प्रेशर आएगा, ठीक है। आप ऊपर अटैक करो सर पे, ठीक है। ये याद रखिए दोस्तों, जब बंदा अटैक कर रहा है, ये सर पे हमारा आ रहा है, हमको क्या करना है, ठीक है, अटैक करो। ये हम आगे बढ़ गए और बंदे का हाथ नीचे आने से पहले ही हमें इस तरीके से रोकना है, क्योंकि अगर आप बंदे का हाथ जो है वो पूरा नीचे आ जाता है, आधा नीचे आ जाता है, और फिर अगर आप रोकते हो तो बंदे का प्रेशर इतना रहेगा कि आप उसको रोक नहीं पाओगे। तो आपको याद रखना है कि जिस तरीके से वो पीछे हाथ ले जा रहा है और आगे लाने की कोशिश कर रहा है, उसी जगह पे आपको डिफेंस करना है। तो बता रहा हूँ, ठीक है, अटैक करो। ये इस तरीके से दोस्तों हम यहीं वो अटैक करेंगे और आपका क्या करना है, इस तरीके से हम यहाँ पे अटैक कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है फिर आपके ऊपर कि आप कौन सा अटैक करना चाहते हो। फिर आपको बता रहा हूँ, ठीक है, अटैक करो। ये याद रखिए दोस्तों, बंदे ने हाथ जब पीछे लेके गया है जब भी हम उसको डिफेंस कर रहे हैं। ये नहीं होता दोस्तों, आप अटैक करो, ठीक है, धीरे से अटैक करो। ये नहीं हो रहा कि यहाँ मैं पकड़ूँ और फिर मैं ऐसा मोड़ूँ, तो पॉसिबल नहीं है दोस्तों कि मैं बंदे का प्रेशर झेल पाऊँ और उसको रोक पाऊँ, क्योंकि बंदे के अंदर भी प्रेशर है। बंदा आपका फ्रेंड तो है नहीं कि वो बिल्कुल ऐसा मारेगा और आप उसको बिल्कुल आसानी से रोकोगे, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। रियल फाइट के अंदर पूरा प्रेशर लगा के जो मारा जाता है और उसको आपको डिफेंस करना है। तो याद रखिए, अटैक से पहले आपको डिफेंस करना है, ठीक है। आप अटैक करो, ठीक है, ये याद रखिए इस तरीके से तो ही आप डिफेंस कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले और साथ में दोस्तों बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।